किसान भाइयों, धान रोपाई के 12 से 15 दिन बाद किसान भाइयों, आप चाहते हैं कि आपकी धान की फसल में कल्लों की संख्या ज़्यादा हो जाए तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं दोस्तों। आज इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे पोषक तत्वों के बारे में बताने वाले हैं, साथ ही उनके प्रयोग के तरीकों के बारे में बताएंगे। अगर आप उनका सही इस्तेमाल करते हैं, साथ ही सही मात्रा में इस्तेमाल करते हैं, तो आपकी धान की फसल में कल्लों की संख्या निश्चित ही ज़्यादा मात्रा में होगी। अगर कल्लों की संख्या ज़्यादा होगी किसान भाइयों, तो उत्पादन भी बम्पर होगा। तो वह कौन से पोषक तत्व हैं किसान भाइयों और कौन-कौन से उपाय हैं, अब उनके बारे में हम वीडियो में जानते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले हम यह जानते हैं कि धान की फसल में कल्ले बनना कब शुरू होते हैं। धान की फसल में किसान भाइयों 20 से 25 दिन पर कल्ले बनना शुरू हो जाते हैं। जब किसान भाइयों धान की फसल में कल्ले बनना शुरू होते हैं तो इसी समय आप लोगों को भी कुछ कार्य करने होते हैं। धान की फसल में ऐसे कौन से पोषक तत्व दें जिससे कल्ले तेजी से फूटने लगे और मजबूत रहें। इस टाइम पे किसान भाइयों कुछ चुनिंदा पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। इसके लिए आपको सबसे पहले urea का इस्तेमाल करना होता है किसान भाइयों, लेकिन सिर्फ urea का ही इस्तेमाल नहीं करना है किसान भाइयों। urea के साथ आपको संपूर्ण पोषक तत्वों वाली micro nutrients का इस्तेमाल करना है किसान भाइयों, जिससे आपको जिंक, मैग्नीशियम, कॉपर, बोरान आदि सभी प्रकार के पोषक तत्व मौजूद रहते हैं। इसके लिए आप कोई भी एफिलेटेड सूक्ष्म पोषक तत्व का इस्तेमाल कर सकते हैं किसान भाइयों। प्रयोग की बात करें तो आपको urea का 45 किलोग्राम, micro nutrients का 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के रूप में इस्तेमाल करना है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसको डालने से फायदा क्या होगा, तो किसान भाइयों इससे धान की फसल को संपूर्ण पोषक तत्व एक साथ ही मिल जाएंगे, जिससे फसल में कल्लों की संख्या ज़्यादा होगी, कल्ले मजबूत होंगे, प्रत्येक पौधे में लगभग 16 से 20 कल्ले होंगे। किसान भाइयों साथ ही फसल का पीलापन भी दूर हो जाएगा, पौधों की रोग क्षमता भी बढ़ जाएगी। I hope किसान भाइयों, मैं आशा करता हूं कि आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।